नमस्कार दोस्तों, आपका अपनी channel baby care with fun में आपका स्वागत है। तो डियर पेरेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आपके बच्चों को सर्दियों में दस्त लग जाते हैं, बच्चा पतली पोटी करता है, हरे पीले रंग के दस्त करता है, तो आपको क्या ऐसा घरेलू नुस्खा अपनाना है कि जिससे बच्चा एकदम बिल्कुल ठीक हो जाए। लेकिन अगर आप बच्चे को कोई भी ध्यान नहीं दिया जाएगा तो बच्चे को कोल्ड डायरिया हो जाएगा, बच्चे के शरीर में पानी की कमी हो जाएगी। इसीलिए बच्चे को सही समय पर सही इलाज की ज़रूरत होती है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज की वीडियो। वीडियो में बताने वाली हूँ मैं एक ऐसा अनोखा तरीका जिससे कि आपके बच्चे के हरे पीले दस्त और किसी भी तरह के दस्त उसके बिल्कुल ठीक हो जाएंगे हंड्रेड परसेंट। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला टॉपिक है कि बच्चे को दूध पिलाना बिल्कुल कम कर दीजिए, क्योंकि कहा जाता है कि दूध दस्तावर होता है। सेकंड है, बच्चों को जितनी बार भी पानी पिलाएं उसे ओआरएस का घोल ही पिलाएं। थर्ड है, बच्चे को बाहर की चीज़ें तुरंत बंद कर दें। और रामबाण उपाय है, थोड़ी सी हींग लें, उसे कच्चे दूध में मिलाएं, फिर उसे गैस पर हल्का गुनगुना करें, फिर उसे बच्चे की नाभि पर लगाएं और नाभि के चारों तरफ लगाएं। ऐसा करने से बच्चे के अगर पेट में दर्द होगा तो वो भी बिल्कुल ठीक होगा और बच्चे के दस्त भी रातों रात ठीक हो जाएंगे। सेकंड है कि अगर बच्चा आपका सर्दियों में हाल फ्रिज का मट्ठा नहीं, नॉर्मल मट्ठा, उसमें हींग डालकर और नमक डालकर पी ले तो उससे भी बच्चे के दस्त बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching this video. Bye bye दोस्तों।